नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लासेस पे ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं नई शिक्षा नीति पे आधारित, यानी कि सेमेस्टर प्रणाली पे भी आधारित हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में। ये वीडियो बीए के स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, वो चाहे बीए फर्स्ट ईयर के हो, चाहे सेकेंड ईयर के हो, चाहे थर्ड ईयर हो, तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नई शिक्षा नीति जब से लागू हुई तब से आप सभी को मालूम होना चाहिए कि सेमेस्टर प्रणाली भी इस बार से लागू हो रही है, ठीक है। तो जो एग्जाम में आप लोगों का क्वेश्चन का पैटर्न होगा वो सब सारा का सारा सब्जेक्टिव बेस पे होगा, यानी क्वेश्चन आपके सब्जेक्टिव आएंगे, आंसर में आप लोगों को लिखित होना होना है, ठीक है। तो इसलिए लगभग लगभग सभी में first year, second year, third year में सिमिलरिटी है, तो ध्यान से समझिएगा, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे हिंदी के, जो कि टॉप लेवल के हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, टॉप लेवल के क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, इसमें पढ़िएगा, राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाओं का उल्लेख कीजिए। टॉप लेवल के क्वेश्चन है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखिए, गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपको इन क्वेश्चनों में से चार से पाँच क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम के देखने को मिलेंगे जब भी आपका एग्जाम होगा उसमें, ठीक है। राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाओं का नाम उल्लेख कीजिए, यानी कि राम भक्ति के जो प्रमुख कवि हैं उनका नाम लिखना और उनकी रचनाएं कौन कौन सी वो बताना है, ठीक है। तो आंसर में आप लोगों को लिख देना कि राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि और उनकी कवि कृतियां या उनकी रचनाएं इस प्रकार हैं। पहले तुलसीदास जी हैं, यानी कि रचनाकार हैं, ठीक है, यानी कि कवि हैं या फिर आप लोग रचनाकार कह सकते हैं। तो इनकी जो रचना है वो है रामचरितमानस, दूसरी है विनय पत्रिका, कवितावली। हालांकि इनकी बहुत सारी कृतियाँ और बहुत सारी रचनाएं हैं, लेकिन कुछ ही की बात करेंगे हम, ज़्यादा नहीं जाएंगे, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो अति लघु उत्तरीय बेस के हैं। तो तुलसीदास जी के तीन कृति आप लोग याद रखिएगा, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली। दूसरे जी दूसरे हैं कवि स्वामी अग्रदास, तो स्वामी अग्रदास जी की जो रचना है वो ध्यान मंजरी है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है नाभादास जी हैं, ना, नाभादास की जो कृति है या फिर रचना है वो है भक्तमाल, ठीक है, भक्तमाल, ओके। नेक्स्ट है जानकी चरण, जानकी चरण जो कवि है उनकी जो रचना है वो है सियाराम रसमंजरी, ठीक है। नेक्स्ट है लालदास, तो लालदास की जो रचना है वो है अवध विलास। नेक्स्ट है प्रताप चंद्र चौहान, प्रताप चंद्र चौहान की जो रचना है वो है रामायण महानाटक। तो ये रहे राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि और उनकी कृतियां, याद रखिएगा, एग्जाम में आपके पूछा जा सकता है क्वेश्चन, ओके। बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पुष्टि मार्ग क्या है। चलिए पढ़ते हैं पुष्टि मार्ग के बारे में भी आप लोगों को मालूम हो जाएगा कि पुष्टि मार्ग क्या है, ठीक है। लिखा है आंसर में कि पुष्टि मार्ग के संस्थापक वल्लभाचार्य हैं, ध्यान दीजिएगा, पुष्टि मार्ग के संस्थापक वल्लभाचार्य हैं। पुष्टि का अर्थ है अनुग्रह और साहित्य में पुष्टि का अर्थ है सेवा मार्ग भी है, अर्थात भक्ति का यह मार्ग पुष्टि मार्ग कहलाता है, जिसके द्वारा सेवा करते हुए भगवान की कृपा या अनुग्रह प्राप्त किया जा सके।
ठीक है, अनुग्रह प्राप्त किया जा सके, यह चार प्रकार की मानी गई है। पहला है मर्यादा पुष्टि, दूसरी है प्रवाह पुष्टि, तीसरी है पुष्ट पुष्ट और तीस चौथी है शुद्ध पुष्ट। तो ये रहा पुष्ट, आप लोगों को मालूम हो गया होगा कि पुष्ट मार्ग क्या है और पुष्ट मार्ग की कितने प्रकार हैं। तो ये चार प्रकार है और आप लोग अर्थात भक्ति का या मार्ग पुष्ट मार्ग कहलाता है, यानी कि पुष्ट मार्ग के बारे में आप लोगों को मालूम हो गया, ठीक है। हालांकि एक दो बार क्वेश्चन का आंसर पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा और लिख दीजिएगा, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो लिख दीजिएगा कि पुष्ट मार्ग के चार प्रकार हैं, नंबर एक आप लोग पॉइंट वाइज करके लिख दीजिएगा, ठीक है। ओके, समझ में आ गया। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है रीत काल के प्रमुख कवियों और उनकी रचनाओं का नाम लिख कीजिए। अभी आपने ऊपर पढ़ा, क्या पढ़ा था कि राम भक्त शाखा की। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आ रहा है रीत काल के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं। तो रीत काल के प्रमुख कवि कौन कौन वो आपको भी देखने को मिल जाएगा, उनकी कृतियाँ क्या है वो भी, ठीक है। आंसर में है उत्तर में कि रीत काल के प्रमुख कवियों में केशवदास, चिंतामणि त्रिपाठी, घनानंद देव, भूषण, भिखारी दास, पद्माकर, बिहारी, द्विजदेव आदि इन कवियों की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार है। यानी कि ये तो रहे प्रमुख कवि रीत काल के और इनकी जो रचनाएं हैं वो आपको नीचे देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो उनकी जो रचनाएं इस प्रकार हैं। पहला है केशवकृत, दूसरा है रामचंद्रिका, रसिका प्रिया, कवि प्रिया, चिंतामणिकृत, कविकुल, ठीक है, कल्पतरु, मतिरामकृत, ललित, ठीक है, ललित ललित ललाम, और नेक्स्ट है रसराज, और नेक्स्ट है छंदसार, भूषणकृत, शिवराज भूषण, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक, भिखारी दास कृत, रस सर, सर ठीक है, रस सर सरांश, ठीक है, और नेक्स्ट है काव्य निर्णय, नेक्स्ट है श्रृंगार निर्णय आदि, पद्माकर कृत। तो ये कुछ रचनाएं जो आपके सामने निम्नलिखित हैं, ये सभी जो हैं वो रीत काल की प्रमुख रचनाएं या कृतियां हैं, ये याद रखिएगा इनमें से कुछ, ठीक है। सारी मत लिखिएगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो कुछ ज़रूर लिख दीजिएगा, ठीक है। तो रीत काल के कवि और उनकी रचनाएं आप लोगों को देखने को मिली। I hope ये भी क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। याद रखिएगा ये सारे क्वेश्चन टॉप लेवल के हैं, ठीक है। एग्जाम में 95% चांसेस है आने के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक हिंदी के विकास का युग विभाजन कीजिए, यानी कि जो आधुनिक हिंदी है, ठीक है, आधुनिक हिंदी काव्य के विकास का युग विभाजन करना आप लोगों को, तो आप लोगों को आंसर में लिख लिखना है कि संक्षेप में आधुनिक काल की कविता को निम्नलिखित कालखंडों में विभाजित किया गया जो आपके सामने निम्नवत है, ठीक है। तो पहला है पुनः ठीक है, पुनर्जागरण काल, यानी कि भारतेंदु युग के नाम से जाना जाता है, जिसका समय अवधि आप लोग कह सकते हैं, इसका जो समय सीमा है वो है सन अट्ठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ ईस्वी तक। नेक्स्ट है जागरण सुधार काल, यानी कि जिसको हम द्विवेदी काल के नाम से भी प्रसिद्ध है या जानते हैं, इसका जो समय सीमा है वो 1900 से 1918, ठीक है। नेक्स्ट है छायावादी काल, तो छायावादी काल का जो कार्य कार्यालय है यानी कि समय सीमा वो 1918 से 1936 है। याद रखिएगा सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और ये सारे जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि इनकी जो जो काल है और इसकी समय सीमा क्या थी, ये भी आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है छायावादोत्तर काल। छायावाद का, काल की जो समय सीमा वो उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ तिरपन है। और इसी में आ जाता है प्रगतिवाद युग, ठीक है। हालांकि छायावादोत्तर काल में आता है ये सब, तो ध्यान रखिएगा ये भी प्रगतिवाद जो युग है वो 1936 से 1943 तक माना जाता है, यानी कि छायावादोत्तर काल के बीच में प्रगतिवाद युग भी इंक्लूडेड है, तो इसलिए ये बताया जा रहा है कि 1936 से 1943 तक है। और प्रयोगवाद युग, ठीक है, 1943 से उन्नीस सौ तिरपन तक है। तो ये रहा कुछ आधुनिक हिंदी काव्य के विकास का जो युग विभाजन। तो ये आपको ज़रूर से ज़रूर याद रखना, हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट ये ज़रूरी है आप लोगों को। ये इससे संबंधित कहीं ना कहीं क्वेश्चन आप लोगों को पूछा ही पूछा जाएगा, एक सौ एक परसेंट मैं बोल सकता हूँ, तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छायावाद की उत्पत्ति पर प्रकाश डालिए। तो छायावाद की जो उत्पत्ति हुई है वो कैसे हुई है उसके बारे में आप लोगों को लिखना है। आंसर में आप लोगों को मिल जाएगा, लिखा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार, ध्यान दीजिएगा, आचार्य रामचंद्र जी के जो शुक्ल जी हैं उनके अनुसार छायावाद का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए, ठीक है, दो अर्थों में समझना चाहिए। एक तो रहस्यवाद के अर्थ में जहां उसका संबंध काव्य वस्तु से होता है, अर्थात जहां कवि उस अनंत और अज्ञात प्रियतम को, ठीक है, आलम्बन बनाकर अत्यंत चित्रमयी भाषा में प्रेम की अनेक प्रकार से व्यंजना करता है। छायावाद शब्द का दूसरा प्रयोग काव्य शैली या पद्धति के अर्थों में होता है। तो ध्यान दीजिएगा, छायावाद की उत्पत्ति जो है वो कैसे हुई, ठीक है, उसके बारे में प्रकाश डालना है, यानी कि उसके बारे में थोड़ा डिटेल में लिखना है, वही आप लोगों को यहाँ पर आंसर में बताया गया है, तो ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। छायावाद का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए, ठीक है। पहला अर्थ आप लोगों को बता दिया मैंने, दूसरा भी यहाँ पर आप लोगों को बता दिया गया कि दूसरा का प्रयोग काव्यशैली या पद्धति के अर्थों में होता है, तो ये ध्यान में रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि 43, ठीक है, छायावाद के प्रमुख कवियों का उल्लेख कीजिए। देखो मैं जो टॉप लेवल क्वेश्चन रहते हैं वो फिल्टर कर लेता हूँ और आप लोगों को वही मैं प्रोवाइड करता हूँ, तो ये मत सोचिएगा 43 सर क्वेश्चन बताया ही नहीं, तो मैं वो फिल्टर करके क्वेश्चन रखता हूँ बीच बीच के, ठीक है। तो जब छायावाद के प्रमुख कवि हैं उनके नाम यहाँ पर निम्नलिखित है, आंसर में आप लोगों को लिख देना है कि प्रमुख छायावादी कवि कवि के जो नाम है वो निम्नवत है: जयशंकर प्रसाद जी, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, महादेवी वर्मा, भगवती चरण वर्मा, डॉक्टर रामकुमार वर्मा। तो ये रहे छायावाद के जो प्रमुख और मुख्य कवि, जो कि टॉप लेवल के सब कवि हैं। ये जरूर ध्यान रखिएगा कि छायावादी कवि, ठीक है, छायावाद के प्रमुख कवि कौन कौन से हैं, तो सिंपल सा जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी, भगवती चरण, राम कुमार, महादेवी और इत्यादि जो हैं वो छायावाद के कवि हैं। इसमें कंफ्यूजन मत रखिएगा, कहीं दूसरे में मत लीजिएगा, दिख, ठीक है, लिख दीजिएगा, ये याद रखना है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छायावाद की प्रमुख प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए। तो छायावाद की जो मुख्य प्रवृत्तियां हैं उनके नाम लिख देना है प्रकाश, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है वो लघु उत्तरीय में है नहीं, तो ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं है, अति लघु उत्तरीय का है, तो सिंपल से लिख देना है कि छायावाद की भगवत एवं कलागत प्रवृत्तियाँ, ठीक है, अधोलिखित है या फिर निम्नवत है। पहला है सौंदर्य भावना, ठीक है, सौंदर्य भावना। जब यही क्वेश्चन कहीं लघु उत्तरीय या विस्तृत में आ जाता तो इसके बारे में, सौंदर्य भावना के बारे में थोड़ा दो चार पांच लाइन लिखना होगा, उसके बाद प्रेम भावना के आगे हेडिंग डाल के प्रेम भावना के बारे में लिखना होता। तो इस तरह का आंसर आप लोगों को लघु उत्तरीय या विस्तृत उत्तरीय जब क्वेश्चन में पूछा जाएगा तो देना है, लेकिन अति लघु उत्तरीय में बस नाम लिख देना है। पहला सौंदर्य भावना, दूसरा प्रेम, प्रेम भावना, और तीसरा है मानवतावादी दृष्टिकोण, चौथा है प्रकृति के रम्य रूपों की रचना, तीसरा है कम, ठीक है, कमनीय कल्पना, ठीक है, तीसरा नहीं ये चौथा पांचवा, पांचवा है कामनीय कल्पना, छठवां है रहस्य भावना, सात नंबर है शैलीगत, ठीक है, वैशिष्ट्य, और एट नंबर है यानी कि आठ नंबर दार्शनिक चिंतन, और नौ नंबर है संगीतात्मकता। तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये रहे छायावाद की प्रमुख प्रवृत्तियाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रगतिवाद की प्रवृत्तियों पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। तो प्रगतिवाद की जो प्रवृत्तियां हैं उनके बारे में आप लोगों को लिखना है। तो चलिए आंसर हम पढ़ते हैं। लिखा है कि प्रगतिवाद की प्रवृत्तियां पर संक्षेप में प्रकाश डालना है, तो आंसर में लिख देना है कि प्रगतिवाद साहित्य में मार्क्सवाद और भारतीय विचारधारा का समन्वय है, समन्वय हुआ है। इस काव्यधारा की प्रमुख प्रवृत्तियां इस प्रकार हैं। तो पहली आप लोगों को मिल जाएगी सामाजिक यथार्थवाद, दूसरी है सामयिक समस्याओं का चित्रण, तीसरी है बौद्धिकता एवं बैंक का प्रसार। ये क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा हूँ सारे, ये आप लोग नोट डाउन करके रखिएगा, ठीक है, बाद में पढ़ा करिएगा, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है चार नंबर लिखा है कि रूढ़ी धर्म और ईश्वर का विरोध। नेक्स्ट है पाँच नंबर यानी कि शोषितों का करुण गान, ठीक है, और सिक्स नंबर है मार्क्स का गुणा, ठीक है, मार्क्स का गुणगान। नेक्स्ट है यानी सात नंबर कला के प्रति नवीन दृष्टिकोण। तो ये जो रहे टोटल सात, ये रहे प्रगतिवाद की मुख्य प्रवृत्तियां, जिसके बारे में आप लोगों को थोड़ा मैंने जानकारी दी। फिलहाल ये सारे आप लोग याद कर लीजिएगा, बाद में आप लोग नोट डाउन भी कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे आप लोगों को एग्जाम में मदद मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है कि प्रयोगवाद की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं। तो प्रयोगवाद की जो मुख्य विशेषताएं हैं वो आपके सामने निम्नवत हैं, जो कि हम आपको भी बताएंगे। ध्यान से समझिएगा आंसर। लिखा है कि हिंदी साहित्य के इतिहास में छायावाद और प्रगतिवाद के पश्चात प्रयोगवाद का नाम आता है। ध्यान दीजिएगा, साहित्य, हिंदी साहित्य के इतिहास में छायावाद और प्रगतिवाद के पश्चात, प्रगतिवाद के प्रसार, ठीक है, प्रयोगवाद का नाम आता है। सन 1943 ईस्वी में अज्ञेय द्वारा संपादित काव्य संग्रह तार, ठीक है, तार सप्तक, ध्यान दीजिएगा, तार सप्तक से संबंधित आप लोगों को चार से पाँच नंबर का क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, ये रट लीजिएगा, ठीक है। तार सप्तक से प्रयोगवाद का उद्भव, ठीक है, उद्भव माना गया है। प्रयोगवाद, ठीक है, प्रयोग शब्द अपने आप में नए अभ्यास या नए प्रयास या नवीन निर्माण का घोतक है। इस काव्य की निम्नलिखित विशेषताएं निर्धारित की जा सकती हैं, जैसे कि नंबर एक गहन वैयक्तिकता, ठीक है, वैयक्तिकता, और नेक्स्ट है अतिशय वैदिकता, और नेक्स्ट है व्यापक अनास्था, अनास्था की भावना, नेक्स्ट है आस्था की भावना, नेक्स्ट है क्षणवाद, नेक्स्ट है मानववाद, ठीक है, मानवतावाद, और नेक्स्ट है श्रृंगार का उन्मुख चित्रण, और नेक्स्ट है प्रकृति निरूपण। तो ये रहे कुछ प्रयोगवाद की प्रमुख विशेषताएं जो कि आपको याद रखनी है और माइंड में भर लेना है, जिससे आप लोगों को काफ़ी मदद मिलेगी एग्जाम में, ठीक है।
टॉप ही लेवल के क्वेश्चन में फिर से बोल रहा हूँ ये सारे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में आपको मिल जाएगा। लिखा है कि नई कविता के प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालना है। तो नई कविता, ठीक है, कि प्रमुख मुख्य विशेषताएं क्या थी वो आप लोगों को लिखना, विशेष क्या था। आंसर में लिख जा लिखना आप लोगों को कि नई कविता का जन्म प्रयोगवाद की काल अवधि के, ठीक है, अनंतर से हुआ। ये याद रखिएगा, नई कविता का जन्म प्रयोगवाद, ठीक है, प्रयोगवाद की कलावधि के अनंतर ही हुआ। सामान्यतः सन 1950 ईस्वी के अंतर्गत रची गई उन कविताओं की नई कविता के नाम से, ठीक है, रूपायित किया गया, जो प्रयोगवाद की प्रायोगिक मोहनता से अलग आधुनिक युग की यथार्थता पर अधिक आधारित रही हैं। नई कविता की निम्नलिखित विशेषताएं हैं, आप लोगों को जो न्यूनतम है आपके सामने। नंबर एक है आधुनिक भाव, ठीक है, आधुनिक भावबोध, और दो नंबर है क्षणवाद की, ठीक है, क्षणवाद में आस्था, तीन नंबर है लघु मानव की प्रतिष्ठा, चार नंबर है सामान्य विषयों का चयन, पाँच नंबर है अनास्था का स्वर, छः नंबर है लोकानुमुक्ता, ठीक है, लोकोन्मुखता, और नेक्स्ट है यानी सात नंबर अभि, ठीक है, अभिव्यक्त शक्ति, नेक्स्ट है आठ नंबर यानी प्रत्यात्मक, ठीक है, प्रत्यात्मक एवं खंडित बिंब योजना। तो ये कुछ रही नई कविता के प्रमुख विशेषताएं जो कि आपको याद ही याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इसमें मिल जाएगा, लिखा है कि ठीक है, स्वतंत्रता हिंदी के प्रमुख कहानीकारों के नाम लिखिए, ठीक है। तो आप लोगों को आंसर में पूरा का पूरा ये मिल जाएगा, आप लोग इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। मैं मेन मेन पॉइंट आपको बता दे रहा हूँ, ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा और बाद में पढ़ लीजिएगा। फिलहाल मैं ज़्यादा वीडियो लंबी नहीं खींचूंगा जिससे आप लोगों को बोरिंग भी ना लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि कहानी के अर्थ को स्पष्ट करते हुए उनकी, ठीक है, उसकी प्रमुख विशेषताओं की संक्षिप्त विवेचना कीजिए। इसमें कहने का मतलब ये है कि जो कहानी का जो अर्थ है उसको स्पष्ट करना है और उसकी जो प्रमुख विशेषताएँ हैं उसको संक्षेप में लिखना है। तो मैं आपको इसका आंसर पढ़ के सुना देता हूँ और सिंपल भाषा में समझा भी देता हूँ। लिखा है कि यद्यप अनेक विद्वानों ने कहानी की अलग अलग परिभाषाएँ दी हैं, परंतु उन सभी में एक साझा तथ्य यह है कि कहानी जीवन के किसी एक अनुभव को व्यक्त करने वाले संक्षिप्त रचना होती है। ध्यान रखिएगा, यद्यप अनेक विद्वान ने कहानी की अलग अलग परिभाषा दी है, ध्यान दीजिए कहानी की जो परिभाषा है विद्वानों के द्वारा अलग अलग है, परंतु उन सभी में एक साझा तथ्य है, यह है कि कहानी जीवन के किसी एक अनुभव को अभिव्यक्त करने वाली संक्षिप्त रचना है। अधिकांश विद्वान इस बात से सहमत हैं कि कहानी की प्रमुख विशेषताओं में नंबर एक है उसका लघु स्वरूप, दूसरा नंबर है जीवन स्थिति के प्रभावशाली चित्रण, और नेक्स्ट है मनोरंजन, चौथा है तीव्रता, पाँच नंबर है विशेष उद्देश्य, नेक्स्ट है पूर्णता, ठीक है, पूर्णता आदि होना चाहिए। तो ये रही कहानी का अर्थ और इसकी जो प्रमुख विशेषताएं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नई कहानी की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। ये क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा अगर आप लोगों के ज़्यादा कमेंट आएंगे तो। मैं आपको बता दूं, ये जो सारे क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं ये टॉप लेवल के हैं, याद करके जाइएगा, फिर से वीडियो देख लीजिएगा, दो तीन बार देख लीजिएगा, पूरे क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएंगे, ये मैं कह सकता हूँ। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का, तो ज्वाइन हो जाइए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।